नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ edu gatha ganitgyan में आप सबका स्वागत करता हूं। और ये algebraic expressions का ट्वेल्थ पार्ट है। इस ट्वेल्थ पार्ट में algebraic expressions को किस तरह से मल्टीप्लाई करते हैं वो देखने वाले हैं और हम लोग शुरुआत करेंगे पहले क्वेश्चन के साथ और जानेंगे कि किस तरह का multiplication पूछा गया है। Question says that find the product of the following monomials. अब यहाँ पे हमें दो मोनोमियल्स दिए हैं, एक टर्म वाले algebraic expression, दो मोनोमियल्स दिए हैं और उनको प्रोडक्ट, उनका प्रोडक्ट यानी कि उनका multiplication आपको करने के लिए कहा गया है। किस तरह से करना है मैं आपको बताता हूं एक एक क्वेश्चन के साथ। सबसे पहला सब क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो you have to multiply 18x square y to minus two x y square, ठीक है। 18x square y को minus two x Y square से मल्टीप्लाई करना है। Multiplication करते समय दो चीजें ध्यान में रखना है। सबसे पहले जो न्यूमरल्स है, नंबर्स है, उसको पहले मल्टीप्लाई कर लो। 18 टू जार थर्टी सिक्स, इजी था जी हाँ। अब साइन को मल्टीप्लाई कर लो, plus into minus is minus, वो भी कर लिया, इजी था। अब वेरिएबल्स देख लो, यहाँ पे दो एक्स है, यहाँ पर एक एक्स है, टू प्लस वन हो जाएगा थ्री, तो x to the power three. यहाँ पे एक वाई है, यहाँ पे दो वाई है, तो ये हो गया टू प्लस वन इज थ्री, तो आंसर इज आपका minus thirty six x cube y cube. Is that easy? मतलब वॉज दैट इजी? इजी था, कोई डिफिकल्टी तो इसमें आनी नहीं चाहिए। Second is fifteen by four A B C को मल्टीप्लाई करना है, इस चीज को मल्टीप्लाई करना है minus four upon thirteen C B square, ठीक है, minus four by thirteen C B square. Again मैंने आपको क्या कहा, पहले न्यूमेरिकल न्यूमरल्स को मल्टीप्लाई करके लो। फिफ्टीन बाय फोर को हमें मल्टीप्लाई करना है माइनस फोर बाय थर्टीन को। यही रफ कैलकुलेशन यहाँ पे कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देखो ये फोर वन जार फोर वन जार चले जाएगा, फिफ्टीन वन जार फिफ्टीन यानी कि माइनस फिफ्टीन बाय थर्टीन आपका आंसर आने वाला है। यानी कि जब आप दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस फिफ्टीन बाय थर्टीन आपका आंसर आने वाला है। माइनस फिफ्टीन बाय थर्टीन आ गया, ओके। ए इसमें ए है नहीं है तो single, A into one is A, B into यहाँ पे बी स्क्वायर है तो टू प्लस वन थ्री हो जाएगा, ये हो जाएगा बी क्यूब। सी और यहाँ पर एक सी है तो C into C is C square, so minus fifteen by thirteen A B cube C square is your answer. समझ में आ रहा है? बहुत सिंपल है, इनको मल्टीप्लाई करना बहुत ज्यादा ईजी है। थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाले में हमें मल्टीप्लाई करना है minus one by two x cube y raise to four, इसको किस चीज से मल्टीप्लाई करना है, minus ten x y cube से मल्टीप्लाई करना है, minus ten x y cube. अब यहां पर ध्यानपूर्वक देखिए, सबसे पहले मैंने आपको कहा न्यूमरल्स को मल्टीप्लाई करो, न्यूमरल्स को करना है तो माइनस वन बाई टू को माइनस टेन से अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो टू वन ज़ार टू फाइव ज़ार टेन आ जाएगा, माइनस इंटू माइनस हो जाएगा प्लस और फाइव वन ज़ार फाइव, तो ये इसका आंसर आ जाएगा प्लस फाइव। सबसे पहले अगर हम लोग वन बाई टू और minus ten, minus one by two minus ten को मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस फाइव आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे तीन एक्स है, यहाँ पर एक्स है, x cube into x is x raise to four, exponents, laws of exponents, y raise to four into y raise to three, four plus three seven, तो ये हो जाएगा y रेस टू सेवन, तो five x raise to four y raise to seven is your answer. तो यह थी सिंपल Multiplication, यहाँ पे दो मोनोमियल्स को किस तरह से मल्टीप्लाई करना है ये मैंने आपको बता दिया। अब इस क्वेश्चन में एक और सब क्वेश्चन बचा जिसमें तीन मोनोमियल्स दिए हैं और आपको कहा गया है उनको मल्टीप्लाई करने के लिए। सिंपल है, मैंने तो आपको कहा था सबसे पहले नंबर्स को मल्टीप्लाई करो। अगर मैं रफ में नंबर्स को मल्टीप्लाई करता हूँ, सबसे पहले तो क्वेश्चन को लिखना पड़ेगा minus four five by two a square b, ठीक है, इस चीज को मल्टीप्लाई करना है two by three b cube है, फिर इस चीज को भी मल्टीप्लाई करना है three by five a c raise to four, ठीक है, समझ में आ गया। ये हमारा Multiplication होने वाला है। इसमें से अगर सबसे पहले अगर हम लोग नंबर्स को मल्टीप्लाई करें, नंबर्स क्या है हमारे पास, minus five by two into two by three into three by five. ध्यानपूर्वक देखिएगा, टू वन जार टू वन जार cancel out, three one jar three one jar cancel out, five one jar five one jar cancel out, one into one into one is one, यहाँ पे माइनस साइन और नीचे भी वन, यानी कि नंबर्स को जब मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस वन आएगा, इतना तो क्लियर है। आगे a square a and a, अब यहाँ पे दो तीन चार, यानी कि ये होने वाला है ए रेस टू फोर, यानी कि a square into a is a cube, again a cube into a is a raise to four. आगे b into b cube is b raise to four, यहाँ पे कोई b है नहीं तो यहाँ हम लोग लिखेंगे b रेस टू फोर। आगे c तो यहाँ पे है ही नहीं, यहाँ पे c है which is c raise to four, ठीक है। इसको हम लोग और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, कैसे, जैसे कि minus one into a b c, तीनों का पावर फोर है तो ए बी सी तीनों का पावर फोर, ये भी आप लिख सकते हो। इज दैट क्लियर? किस तरह से Multiplication करना है मोनोमियल्स का, सबसे पहले नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद वेरिएबल्स को मल्टीप्लाई करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें आपको एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालना है जिसमें रेक्टेंगल के डायमेंशन आपको दिए गए होते हैं। जैसे कि सबसे पहले क्वेश्चन की बात करूं तो इस पहले क्वेश्चन में आपको लेंथ जो दिया है that is four a cube b and breadth जो दिया है that is two a b square, ठीक है। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता क्या है, formula area of rectangle is equals to what, area of rectangle is equals to L into B, length into breadth. जहां पे लेंथ हमारा है four a cube b into breadth हमारा है two A B square. Is that clear for you? ठीक है, आगे आंसर लाने के लिए सबसे पहले नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। Four to jar eight, a cube into a is a raise to four and b into b square is b cube, b into b square is b cube, b to the power 3. So 8 a raised to 4 b cube square units is your area of the rectangle. Is that clear for you? आगे सेकंड सब क्वेश्चन में हमें दिया गया है लेंथ की वैल्यू थ्री एक्स वाई जेड और ब्रेड्थ की वैल्यू दी गई है eight z x cube. Is that clear for you? Again हमारा फॉर्मूला क्या है? एरिया ऑफ रेक्टेंगल। एक रेक्टेंगल की एरिया फाइंड आउट करने के लिए हमें चाहिए होता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ। हमें क्या चाहिए होता है? लेंथ इनटू ब्रेड्थ। जहां पर लेंथ हमारा इस बार होने वाला है थ्री एक्स वाई जेड और ब्रेड्थ हमारा होने वाला है एट जेड एक्स क्यूब। क्या होने वाला है? एट जेड एक्स क्यूब। अब यहाँ पे सिंप्लीफिकेशन करने के लिए सबसे पहले नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे। एट थ्री ज़ार twenty four, x into x cube is x raise to four, y का कोई साथीदार नहीं है, y as it is, z का कोई साथीदार है, जी हाँ, तो ये हो जाएगा z स्क्वायर। ठीक है, twenty four x raise to four y z square square units is your area of rectangle in case 2। समझ में आ गया? इजी है। यहाँ पे बस आपको दो मोनोमियल्स को मल्टीप्लाई करना है। क्वेश्चन पूछने का तरीका चेंज किया, वहां पे बोला आपको कि एरिया ऑफ रेक्टेंगल निकालिए, जिसमें अल्टीमेटली आपको दो मोनोमियल्स को ही मल्टीप्लाई करना है। Again similar type of question है। यहाँ पे आपको वॉल्यूम ऑफ अ क्यूबॉइड पूछा है, जहाँ पे लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट दी गई होती है, यानी कि तीन मोनोमियल्स दिए गए होंगे और तीनों मोनोमियल्स को मल्टीप्लाई करने के लिए कहा गया होता है। तो सबसे पहले तो आपको लेंथ दिया है टू स्क्वायर यानी कि फोर एक्स स्क्वायर, ब्रेड्थ दिया है टू स्क्वायर यानी कि फोर वाई स्क्वायर और हाइट दिया गया है टू स्क्वायर यानी कि four z square. And you have been asked for the volume of cuboid. So volume of cuboid, cuboid का वॉल्यूम अगर फाइंड आउट करना है तो we will find by L into B into H, length into breadth into height, जिसमें अगर हम लोग एल की वैल्यू डालेंगे तो that will be four x square, जिसको मल्टीप्लाई करना है ब्रेड्थ की वैल्यू से which will be four y square, जिसको मल्टीप्लाई करेंगे हाइट के वैल्यू से which is four z square. यहाँ पे सबसे पहले हम लोग नंबर्स को मल्टीप्लाई करेंगे, four into four sixteen, sixteen into four is sixty four, x square y square z square, sixty four x square y square z square is आपका क्या volume of the cuboid, volume of the cuboid. ठीक है, cubic units, ये आपका वॉल्यूम होने वाला है 64 x square y square z square. यहाँ पे हमने लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट जो कि तीन मोनोमियल्स थे, तीनों को मल्टीप्लाई किया। उसके बाद मल्टीप्लाई करने के बाद x square y square z square ये वेरिएबल्स का multiplication आया, फोर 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 न्यूमेरल्स का multiplication है which is 64। Is that clear for you? अब यहाँ पे जो आपको मल्टीप्लाई करने के लिए कहा जाने वाला है वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। इसमें जितना भी चीज़ हमने इससे पहले सीखे हैं वो सारे चीज़ों को इकट्ठा करके सोच के एक साथ हमको सॉल्व करना है। डरना नहीं है, कितना ही बड़ा क्वेश्चन क्यों ना हो, हम लोग को स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करना है। कैसे जाएँगे मैं आपको बताऊँगा। अगर पहले क्वेश्चन की बात करें तो in first question you have been asked for multiplying thirteen a square b to a binomial which is 2a minus 3b square. तो मैंने आपको कहा था जब एक मोनोमियल बाइनोमियल से मल्टीप्लाई होता है तो कैसे होगा, सबसे पहले ये इससे मल्टीप्लाई होगा, फिर माइनस साइन, फिर ये इससे मल्टीप्लाई होगा, यानी कि इसका वैल्यू कुछ इस प्रकार से आएगा thirteen a square b into two a, सबसे पहले ये करेंगे, यहाँ पर माइनस है इसलिए माइनस, फिर again thirteen a square b into three b square, यानी कि this into this minus this into this. अब this into this thirteen two jar twenty six, a square into a is a cube, उसके बाद b as it is minus n as it is, thirteen three jar thirty nine, उसके बाद ए स्क्वायर एक ही है और b into b square is b cube. So twenty six a cube b minus thirty nine a square b cube is your final answer for this first sub question. समझ में आ गया? यहाँ पे एक बाइनोमियल को एक मोनोमियल से मल्टीप्लाई किया जा रहा था, नहीं कि वो मोनोमियल ब्रैकेट में अंदर जाके दोनों सिंगल सिंगल टर्म्स को मल्टीप्लाई होने वाला है कुछ इस प्रकार से। अब देखते हैं second sub question. Second sub question में भी एक मोनोमियल एक बाइनोमियल से मल्टीप्लाई हो रहा है, बट यहाँ पे वो मोनोमियल थोड़ा सा कंफ्यूजिंग लग सकता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट या फिर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लग सकता है। So this will be one by two x into three by four x y square, यानी कि वन बाई टू एक्स को हमको three by four x y square से मल्टीप्लाई करना है, plus x square y square से भी मल्टीप्लाई करना है। जब एक मोनोमियल एक बाइनोमियल से मल्टीप्लाई होता है तो ये टर्म इंटू ये टर्म होगा, फिर ये टर्म इंटू ये टर्म होगा, बीच में जो है वो साइन लगने वाला है। जैसे कि सबसे पहले तो one by two x into three by four x y square होगा, ब्रैकेट क्लोज, बीच में प्लस साइन है तो प्लस, अगेन सेकंड ब्रैकेट में again one by two x into क्या है यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर होने वाला है। Is that clear for you? आगे देखिएगा, यहाँ पे देखो three one jar three, four two jar eight, x into x x square, y square into one is y square, plus यहाँ पे one by two as it is रहेगा, x into x square is x cube and y का कोई साथ इधर है नहीं तो y square. So this is your final answer, three by eight x square y square plus one by two x cube y square. ठीक है, अगेन इस केस में भी एक मोनोमियल था एक बायनोमियल था, यानी कि वो मोनोमियल वो बायनोमियल के ब्रैकेट में अंदर जाके दोनों सिंगल सिंगल टर्म्स को मल्टीप्लाई होने वाला था। बट यहाँ पे कितना ही टर्म्स कॉम्प्लिकेटेड क्यों ना हो, यहाँ पे प्लस हो या माइनस हो, सेम रूल को फॉलो करना है, आंसर फटाफट आपका आने वाला है। अगर तीसरे सब क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे एक ट्राइनोमियल दूसरे ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई कर रहे हैं हम लोग। आप ट्राइनोमियल को ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई करेंगे तो थोड़ा तो डिफिकल्ट लग सकता है, बट डरने की कोई बात ही नहीं। सबसे पहले तो क्वेश्चन लिखिए, three x square plus x y minus two, ये एक ट्राइनोमियल है जिसको दूसरे ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई कर रहे हैं which is x plus two y square plus x y. ठीक है, एक ट्राइनोमियल को दूसरे ट्राइनोमियल से हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दिया है। अब यहाँ पे देखो ट्राइनोमियल को ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई करना है, बहुत इजी रूल है। अब इस ट्राइनोमियल में कितने टर्म्स है, तीन टर्म्स है। What you guys have to say to yourself is, इस तीन टर्म में से सबसे पहला टर्म इंटू ये पूरा ट्राइनोमियल प्लस दूसरा टर्म इंटू पूरा ट्राइनोमियल माइनस तीसरा टर्म इंटू पूरा ट्राइनोमियल, यानी कि ये कुछ इस प्रकार से होगा। यानी कि पहला term three x square into पूरा trinomial which is x plus two y square plus x y. फिर आपको कहना है the second term which is x y into पूरा trinomial which is x plus two y square plus x y. Again यहाँ पे माइनस है तो माइनस थर्ड टर्म इंटू पूरा trinomial which is x plus two y square plus x y. Is that clear for you? ये कुछ इस प्रकार से नेक्स्ट स्टेप होने वाला है। अब इसके नेक्स्ट स्टेप में हम ये मोनोमियल अंदर मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, अब हम लोग स्पेसिफिकली पूरा खोल के सॉल्व नहीं करेंगे, थोड़ा सा सिंगल सिंगल स्टेप में करेंगे। जैसे कि three x square into x is three x cube plus three x square into two y square, three two are six, x square into y square is x square y square, आगे plus three x square into x y, तो थ्री वन ज़ा three, x square into x is x cube and y का कोई साथ इधर है नहीं तो y। समझ में आ गया किस तरह से किया, वैसे ही आगे भी करना है। X y into x x square y, x y into two y square is two x y cube, क्योंकि यहाँ पे दो वाई यहाँ पे एक y, plus x y into x y is x square y square. Is that clear for you? आगे अब यहाँ पे ब्रैकेट के साथ ब्रैकेट के बाहर माइनस है, जब ये टू माइनस के साथ अंदर मल्टीप्लाई होगा तो अंदर के सारे साइन चेंज हो जाने वाले हैं। जैसे कि minus two into x is minus two x, minus two into two y square is minus four y square. कैसे? Minus two into two is minus four and y square into one is y square, minus two into x y is minus two X Y. Is that clear for you? इतना समझ में आ गया। अब इस केस ऑफ सिनेरियो में what we will do is we will like try to manage like terms एक साथ लाएँगे, ठीक है। जैसे कि आप देखेंगे एक्स क्यूब का कोई लाइक टर्म है क्या? नहीं। X square y, x square y square का कोई लाइक टर्म है क्या? जी हाँ, यहाँ पे है। एक्स क्यूब वाई का कोई लाइक टर्म है क्या? नहीं। एक्स स्क्वायर वाई का कोई लाइक टर्म है क्या? नहीं। उसके बाद एक्स वाई क्यूब का कोई है क्या? नहीं। एक्स वाई का कोई है क्या? नहीं। So what we will do is three x cube, ठीक है, plus six x square y square, x square y square का यहाँ पे एक है, plus x square y square, बाकी का three x cube y as it is लिखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद एक x square y as it is लिखेंगे, फिर यहाँ पे x y cube as it is लिखेंगे, plus sorry minus minus two x as it is लिखेंगे, minus four y square as it is लिखेंगे और माइनस टू एक्स वाई भी एज इट इज लिखने वाले हैं। बस यहाँ पे एक चेंज होगा, ये six x square plus x square ही हो जाएगा seven x square y square, बाकी का सब एज इट इज रहने वाला है। दिखने में कितना बड़ा था, एक ट्राइनोमियल दूसरे ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई करो, बट हमने सिंपल सिंपल स्टेप्स यूज किए जहां पर ये ट्राइनोमियल को फोड़ दिया तीन सिंगल सिंगल टर्म्स में, उसका हर एक सिंगल टर्म इस पूरे ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई किया, उसके बाद वो जो एक मोनोमियल था जो ट्राइनोमियल के साथ इंडिविजुअली मल्टीप्लाई होके ब्रैकेट्स में खुल रहा था, उसके बाद हमने जो लाइक टर्म्स थे साथ लाए और फाइनल आंसर कुछ इस प्रकार से है। इस टाइप ऑफ क्वेश्चन में आपकी गलतियां हो सकती है भाई, बिकॉज ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, कॉम्प्लिकेटेड है, और ये स्टेप्स में सॉल्व करते समय यहाँ पे साइन की गलतियां, multiplication की गलतियां, वेरिएबल्स को मल्टीप्लाई करते समय गलतियां हो सकती है। इसमें परफेक्शन तभी आएगा जब इस प्रकार के आप ढेर सारे क्वेश्चंस करोगे, बट आपको मैंने बताया किस तरह से करना है, ठीक है। अगला जो सब क्वेश्चन है जिसमें एक बायनोमियल दूसरे बायनोमियल से मल्टीप्लाई करना है, यानी कि ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंपेरेटिवली इजी रहने वाला है। Five a plus three b को मल्टीप्लाई करना है a square minus b square से। सेम रूल, इस बायनोमियल को एज इट इज रखो, इसमें से सिंगल टर्म इंटू ये प्लस सिंगल टर्म इंटू ये, यानी कि five a into a square minus b square, यहाँ पे प्लस है तो plus three b into a square minus b square. Is that clear for you? Is that clear for you? अब यहाँ पे देखो five a into a square ये हो जाएगा फाइव ए क्यूब, जी हाँ, minus five a into b square is minus five a b square plus three b into a square is three a square b minus three b into b square is minus three b cube, क्योंकि बी इंटू बी स्क्वायर क्या होने वाला है, b cube. So this is what you get the final answer. Is that clear for you? Easy था, इसमें कोई डिफिकल्टी है ही नहीं। अगला सब क्वेश्चन, फिफ्थ सब क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे दिया है minus five m minus three n into minus two m plus three n. अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन तो इजी है, बस आपको कॉम्प्लिकेट किया है माइनस यानी कि नेगेटिव साइन देके कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पर आप कैलकुलेशन मिस्टेक पक्का करने वाले हो, जिससे ये आपका आंसर जो है गलत आने वाला है। मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आपको करना है। सबसे पहले माइनस फाइव एम को एज इट इज रखो, इंटू आपका जो बचा हुआ है minus two m plus three n as it is, यहाँ पे माइनस थ्री एन इंटू आगे जो है minus two m plus three n as it is. Is that clear for you? आगे देखो, अब यहाँ पे minus into minus is plus, five into two is ten, m into m is m square, उसके बाद minus into plus is minus, five into three is fifteen, m into n is m n. समझ में आ रहा है किस तरह से जा रहा है ये? Minus into minus is plus, three into two is six, m into n is m n, three into three is nine, but minus into plus is minus and n into n is n square. यहाँ पे देखो आगे ten m square minus plus minus, like term से एम एन एम एन, फिफ्टीन में से सिक्स जाएगा, कितना बचेगा नाइन। अब यहाँ पे greater number sign minus nine m n minus nine n square. So this is your final answer. समझ में आ गया? अब बस लास्ट सब क्वेश्चन बाकी है जिसमें एक ट्राइनोमियल एक बाइनोमियल से मल्टीप्लाई हो रहा है, कैसे करेंगे देखा जाएगा अभी। अब यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन लिखेंगे। क्वेश्चन लिखते समय काफी कुछ हमें आइडिया आ जाएगा। क्वेश्चन छठवां कहता है कि हमें two a square minus two a b plus two b square इस ट्राइनोमियल को करना है a by two minus b by two से multiply. Is that clear for you? अब देखो यहाँ पे a by two minus b by two, पहले तो इस क्वेश्चन को रिवर्स लिख लो। रिवर्स यानी कि हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं a by two minus b by two, two a square minus two a b plus two b square. Is that clear for you? ऐसे लिख सकते हैं जी हाँ सर लिख सकते हैं। अब इसमें से ये सिंगल टर्म इंटू पूरा ट्राइनोमियल माइनस ये सिंगल टर्म इंटू वो पूरा ट्राइनोमियल, यानी कि ए बाई टू इंटू पूरा trinomial is two a square minus two a b plus two b square, ठीक है, minus b by two is sorry b by two into two a square minus two a b plus b square, two b square, ठीक है, इतना क्लियर है। हमने अभी क्या किया, यहाँ पे एक सिंगल टर्म इंटू पूरा ट्राइनोमियल, दूसरा सिंगल टर्म इंटू पूरा ट्राइनोमियल, बीच में माइनस है तो माइनस रख लिया। अब सिंप्लीफाई करना है। अब ध्यानपूर्वक देखिए, सबसे पहले तो ए बाई टू को मैं एज इट इज रखता हूँ। इस ब्रैकेट में क्या मेरे पास टू कॉमन है? जी हाँ सर कॉमन है, तो मैं टू कॉमन ले लेता हूँ, तो ये बन जाएगा a square minus a b plus b square, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर भी टू कॉमन है तो टू कॉमन ले लेता हूँ, तो बन जाएगा a square minus a b plus b square. Is that clear for you? इतना क्लियर है आपको? ठीक है। अब ये टू, ये टू कैंसिल आउट, ये टू, ये टू कैंसिल आउट, यानी कि ये ए इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये बी माइनस साइन के साथ इस ब्रैकेट में मल्टीप्लाई हो जाएगा। कैसे, मैं अभी आपको बताता हूँ। A into a is a cube minus a into a b is a square b plus a into a b square is a b square, ठीक है। आगे minus b into a is minus a square b, minus b into minus a b is minus a b square और minus b into plus b square is minus b cube. Is that clear for you? अब यहाँ पे हम लोग लाइक टर्म्स को साथ में लेंगे, जैसे a square b, a square b, a b square, a b square, a b square plus minus a b square cancel out हो जाएगा। ए स्क्वायर बी, यहाँ पे हमारा ए स्क्वायर बी आया है माइनस में और यहाँ पर हमारा ए स्क्वायर बी जो आया है वो भी माइनस में, तो वो ऐड हो जाएगा a cube minus two a square b, क्योंकि माइनस माइनस होता है plus, one plus one two minus b cube. So this is your final answer. यहाँ पे हमारा a b square, a b square जो है वो कैंसिल आउट हो गया। Why? Because same terms like terms with opposite sign cancel out. But यहाँ पे again like terms with same sign minus sign, तो माइनस माइनस होता है एडिशन, वन प्लस वन हो जाता है टू, और ए स्क्वायर बी तो एज इट इज रहने वाला है और ए क्यूब और b cube with sign as it is आने वाले हैं। तो कुछ इस प्रकार से आज के पार्ट को हम लोग यही रोकते हैं, जहां पर हम लोग ने multiplication की स्टार्टिंग की गई है। Multiplication की स्टार्टिंग में हमने देखा है कि किस तरह से मोनोमियल को मोनोमियल से, मोनोमियल को बाइनोमियल से, बाइनोमियल को बाइनोमियल से, ट्राइनोमियल को ट्राइनोमियल से और बाइनोमियल को ट्राइनोमियल से मल्टीप्लाई करते हैं। कुछ एग्जांपल्स हमने देखे जिससे आपको आइडिया आया होगा। अब आपकी बारी है, आपको इस प्रकार के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं ताकि आप परफेक्ट बन पाओ, इस टॉपिक में किसी भी प्रकार का डाउट आपके पास ना हो। फिलहाल ये पार्ट अगर आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों में शेयर करना, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। हम मिलेंगे न्यू वीडियो में।